Hi guys, welcome you all once again. So आज की इस वीडियो में हम लोग Arduino IDE से अपनी डॉट हेक्स फाइल को जनरेट करके देखेंगे। बट उससे पहले आप लोगों को पता होना चाहिए कि डॉट हेक्स फाइल की ज़रूरत क्या है। देखिए, अगर आप लोगों के पास Arduino Uno board available है तो उस केस में आप लोगों को यहाँ पर डॉट हेक्स फाइल की कोई ज़रूरत नहीं होती है, क्योंकि इस IDE में हम लोगों के पास अपलोड का एक ऑप्शन होता है जिसके थ्रू आप लोग डायरेक्टली अपने कंट्रोलर को प्रोग्राम कर सकते हैं। बट अगर आप लोग यहाँ पर प्रोटीएस में अपने Arduino के कोई एक प्रोजेक्ट को बनाना चाहते हैं तो उस केस में हम लोगों को डॉट हेक्स फाइल की ज़रूरत पड़ती है। तो यहाँ पर हम लोगों ने एक प्रोग्राम लिखा हुआ है एलईडी ब्लिंकिंग का। तो इसके लिए सबसे पहले हम लोग यहाँ पर सिमुलेटर में कुछ बना लेते हैं सर्किट को। ओके, सो इसको मैं थोड़ा सा जूम इन करता हूँ। सो, सबसे पहले आप लोगों को अपना बोर्ड सेलेक्ट करना है, तो उसके लिए आप लोग कंपोनेंट्स मोड में जाएंगे और P में आप यहाँ से जाएंगे। यहाँ पर मैं लिखता हूँ A R D U I N O। तो यहाँ पर आपका आ चुका है ये। यहाँ से हम लोग इसको सेलेक्ट कर लेंगे और यहाँ से आप लोगों को ओके प्रेस करना है। नेक्स्ट, इसके बाद हम लोग यहाँ पर एक एलईडी को ब्लिंक करने वाले हैं जिसको कि हम 30 नंबर पिन से कनेक्ट कर रहे हैं। तो उसके लिए आप लोगों को यहाँ पर P में जाना है और अगेन यहाँ पर आप LED लिखेंगे। तो LED लिखते ही आप लोगों को यहाँ पर बहुत सारे रिजल्ट्स आ जाएंगे। यहाँ पर हम लोग एनिमेटेड LED मॉडल लेंगे, कोई भी कलर आप यहाँ से चूज़ कर सकते हैं और इसके बाद आप लोगों को यहाँ से ओके प्रेस करना है। फिर यहाँ पर ये आपका आ चुका है, यहाँ से हम लोग इसको ड्रैग एंड ड्रॉप कर देंगे। इसके बाद आप लोगों ने इसको 30 नंबर पिन से कनेक्ट करना है और इसकी जो सेकंड टर्मिनल है इसको हम लोग ग्राउंड करेंगे, जो नेगेटिव टर्मिनल है। तो इसके लिए आप लोगों को यहाँ पर टर्मिनल्स मोड में जाना होगा। टर्मिनल्स मोड आपको यहाँ पर कहीं मिलेगा और यहाँ से आप इसको ग्राउंड करेंगे। सो, ये आप लोगों का सिमुलेशन यहाँ पर हो गया। अब देखिए, अगर मैं इसको प्रोग्राम करना चाहूँ तो उसके लिए आप लोगों को इसको डबल क्लिक करना है और डबल क्लिक करने के बाद देखिए आप लोगों को यहाँ पर अपने प्रोग्राम फाइल में अपनी हेक्स फाइल को फीड करना होता है। तो फिलहाल सबसे पहले आप लोगों को ये देखना होगा कि आप हेक्स फाइल कैसे जनरेट करेंगे। सो, इसके लिए आप लोगों को अपनी IDE को खोलना है और यहाँ पर थोड़ा सा मैं जूम इन करके दिखाता हूँ। यहाँ पर आप लोगों को फाइल में जाना है और इसके बाद आप यहाँ से प्रेफरेंसेस में जाएंगे। सो, इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं show verbose output during compilation and upload, यहाँ पर दो ऑप्शन है, तो आपको यहाँ पर कंपाइलेशन को क्लिक कर देना है, ठीक है। इसके बाद आप लोग अगर चाहें तो यहाँ से और भी सेटिंग्स चेंज कर सकते हैं, जैसे अगर आप अपना फ़ॉन्ट साइज चेंज करना चाहें तो कर सकते हैं। ओके, तो फ़िलहाल हम लोगों को उसको नहीं देखना है। ये करने के बाद आप लोगों को यहाँ से ओके क्लिक कर देना है और इसके बाद हम लोग इसको थोड़ा सा जूम आउट करते हैं। सो, इसके बाद हम लोगों को अपने इस प्रोग्राम को कंपाइल करना है। कंपाइल करने के लिए आप लोगों को यहाँ पर एक टिक साइन दिखेगा और यहाँ पर वेरीफाई आपको लिखा हुआ नज़र आएगा, तो आप लोगों ने इसको यहाँ से प्रेस कर देना है। तो आप लोगों का यहाँ पर कंपाइलेशन स्टार्ट हो जाएगा और अगर कोई एरर होगी तो वहाँ पर एरर दिखाएगा, एल्स आप लोगों को यहाँ पर डन कंपाइलेशन दिखाएगा। तो इसके बाद हम लोगों को यहाँ पर अपनी हेक्स फाइल को देखना है, तो उसके लिए आप लोग यहाँ से थोड़ा सा स्क्रॉल को इधर लेके आएंगे। इधर आपको डॉट ई एल एफ फाइल मिल रही है, तो इसी के ऊपर आप लोगों को डॉट हेक्स फाइल भी मिलेगी। ओके, सो देख सकते हैं आप लोग, ये हम लोगों का पाथ है। सी में यूज़र में, यूज़र के अंदर नरेन में, या फिर आपका जो भी नाम होगा। इसके बाद ऐप डेटा है, फिर लोकल है, टेम्प है, और उसके अंदर आप लोगों को ये फाइल मिलेगी। ओके, सो मैं इसको यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ। सो, इसके बाद हम लोग इस डेस्टिनेशन पे जाते हैं, तो उसके लिए आप लोगों को यहाँ पर सी ड्राइव में जाना होगा और इसके बाद आप लोगों को यूज़र्स में जाना है। यहाँ पर जाने से पहले आप लोगों को एक चीज़ ध्यान देनी है, आप लोगों का यहाँ पर कोई भी चीज़ हिडन नहीं होनी चाहिए। अगर हिडन है तो आपको व्यू में जाना है और यहाँ से इसको हिडन आइटम्स में टिक कर देना है, मतलब कि हिडन आइटम्स आपकी यहाँ पर शो होनी चाहिए। ओके, इसके बाद आपका जो भी यहाँ पर यूज़र नेम होगा आप उसमें जाएंगे और उसके अंदर आप लोगों को यहाँ पर ऐप डेटा नाम से एक फ़ोल्डर मिलेगा। इसके बाद आप लोगों को यहाँ पर लोकल मिलेगा और लोकल के बाद आप लोग यहाँ पर टेम्प में जाएंगे और टेम्प के अंदर आप देख पाएंगे ये हम लोगों का Arduino बिल्ट 150956 है। तो देखते हैं ये सेम चीज़ है, नहीं, ये आपका 632383 है। ओके, तो ये वाला है। ओके, तो इसके अंदर हम जाते हैं और इसके अंदर आप देख पाएंगे ये हम लोगों का test L E D dot I N O है और ये आप लोगों का हेक्स फाइल है। ठीक है, तो यही फाइल हम लोगों को यहाँ पर चाहिए। सो नेक्स्ट इसको हम लोग अपने सिमुलेशन सॉफ्टवेयर में डाल के देख लेते हैं। मैं इसको थोड़ा सा यहाँ से जूम इन कर लेता हूँ। सो, इसके बाद आप लोगों को यहाँ पर डबल क्लिक करना है और यहाँ से हम अपने प्रोग्राम फाइल को देखेंगे। इसके लिए आप लोगों को यहाँ पर सी ड्राइव में जाना है सी ड्राइव में आप लोग यूज़र में जाएंगे, यूज़र्स में आप जाएंगे, यूज़र्स में आपका जो भी नाम होगा वहाँ पर आप जाएंगे। इसके बाद आप लोग यहाँ पर ऐप डेटा में जाएंगे, ऐप डेटा के अंदर लोकल में आप जाएंगे, लोकल के अंदर आपको टेम्प मिलेगा और इसके अंदर आप लोगों को Arduino बिट 632383 मिलेगा। इसके अंदर आप जाएंगे तो इसके अंदर आप लोगों को टेस्ट एलईडी नाम से ये फाइल मिल जाएगी। ये आपकी हेक्स फाइल है टाइप इसका अगर आप देखें तो इसको आप यहाँ से ओपन कर लेंगे और इसको यहाँ से हम ओके प्रेस करेंगे। तो इसके बाद हम लोग यहाँ पर इसको रन करते हैं तो देख सकते हैं आप लोग आपकी जो एलईडी है वो वन सेकेंड के लिए ऑन होगी और वन सेकेंड के लिए ऑफ होगी। ओके, इसमें अगर आप थोड़ा सा चेंजेस करके देखना चाहें तो देख सकते हैं। मैं यहाँ पर इसका टाइमिंग थोड़ा सा चेंज कर लेता हूँ। आप लोगों को अभी इस प्रोग्राम को समझने की ज़रूरत नहीं है, इसके बारे में हम फिर कभी बात करेंगे। तो कंपाइल हो चुका है आप लोगों का ये प्रोग्राम। इसके बाद अगेन आप लोगों को यहाँ पर से इसको स्टॉप करना है। ये ऑटोमेटिकली जो भी चेंजेस हुए होंगे उसको अप्लाई कर लेता है। ओके, तो अगेन हम इसको यहाँ से अगर प्ले करते हैं तो आप देख सकते हैं ये आप लोगों की जो एलईडी है वो काफ़ी जल्दी जल्दी ब्लिंकिंग होनी स्टार्ट हो चुकी है। सो, आज के लिए इतना ही। I hope आप लोगों को इतनी चीज़ें समझ आ गई होंगी। फिर भी अगर आपके कोई डाउट्स हैं तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। सो, बने रहिएगा आप लोग मेरे साथ। बने रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, अपने फ्रेंड्स के साथ आप लोग ज़रूर शेयर करें जो इस टेक्नोलॉजी को सीखना चाहते हैं। So thank you so much for watching. जय हिंद, जय भारत।